Types of experiment, Quasi experiments, हमने पहले आपको टाइप्स बताई तो अब उनकी डिटेल कर रहे हैं। Quasi Experiments को नेचुरल एक्सपेरिमेंट भी कहा जाता है। ये प्रिडिक्शन और मफरूज़ा आप बनाते हैं, एक पेशनगोई करते हैं, एक मफरूज़ा बनाते हैं, यानी हाइपोथेसिस फॉर्म करते हैं और एक प्रिडिक्शन करते हैं। उसके बाद डाटा गैदर करते हैं, ऑब्जर्व करते हैं उस डाटा को कि जो हमने कहा था कि वैसे ही हो रहा है। हमेशा चीज़ें जैसे सोची जाती हैं वैसे नहीं होती, लेकिन एक्सपेरिमेंट कोशिश ये करता है कि उसमें ज़्यादा से ज़्यादा कंट्रोल हो। The variables are not controlled in quasi experiment. वो हो रहा होता है, जैसे मैंने मिसाल दिया नेचुरल चीज़ों की, या स्कूल खुल गए हैं तो आपने नहीं खोलने हैं, लेकिन स्कूल छुट्टियों के बाद खुलते हैं, तो उससे पहले शॉपिंग कितनी ज़्यादा बुक स्टोर्स पे बढ़ जाती है। तो आपने एक नेचुरल वाक़े को, एक रूटीन के प्रोग्राम्ड वाक़े को इस्तेमाल करके उन दिनों में किसी बिहेवियर को ऑब्जर्व करना है। ये एवरीडे लाइफ में, रियल लाइफ में होती हैं और इन्वायरमेंट जो लोगों की होती है उसी में हम उसको ऑब्जर्व करते हैं। फॉर एग्जांपल, हॉजेस एंड टीजर्स ने अटैचमेंट की जो रिसर्च की थी 1989 में, इसमें उन्होंने कंपेयर किया था लॉन्ग टर्म डेवलपमेंट उन बच्चों की जो अडॉप्टेड थे, जिनको फॉस्टर होम में थे एंड uh, या वो अपनी मदद से वापस उनको भेज दिया गया था, उन बच्चों से कंपेयर किया जिन्होंने सारी ज़िंदगियां अपने ही माँ बाप के साथ गुजारी। तो ये कंपेयर करने के लिए ये इन्होंने एक चीज़ जो पहले ही हो रही थी, बच्चे छीन के नहीं हवाले किए या उन्हें अडॉप्शन में नहीं दिया या उन्हें फॉस्टर में नहीं दिया, वो पहले ही वहाँ मौजूद थे, तो उन्होंने बस उससे फ़ायदा उठा के उनका कोजाई, तो ये एक्सपेरिमेंट तो होता है लेकिन कोजाई यानी नीम एक्सपेरिमेंट होता है। इसकी स्ट्रेंथ ये है कि बिहेवियर नेचुरल में देखा जाता है तो असल ज़िंदगी की ज़्यादा अक्कासी करता है। इसमें कोई करेक्टरिस्टिक्स जो रिज़ल्ट को अफेक्ट कर सकती हैं वो नहीं है, क्योंकि आपने कोई आर्टिफिशियल माहौल क्रिएट नहीं किया। आपने जो डिमांड करेक्टरिस्टिक्स हैं, यानी नॉइज़ ना हो, कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट हो, कोई असरअंदाज ना हो, सबकी ज़रूरत नहीं है, आप नेचुरल सेटिंग्स में कर रहे हैं। ये उन सिचुएशंस में इस्तेमाल होता है जहाँ पे आप इखलाकी तौर पे कोई माहौल नहीं बना सकते लैब में लोगों के लिए। जैसे मैंने नेचुरल डिज़ास्टर की मिसाल दी, कोई आफत की दी, कोई वॉर की दी, कोई सियासी तब्दीली की दी, कोई बच्चों के अडॉप्शन की दी, कोई बीमारी फैली है। कोविड की जितनी स्टडीज़ हैं वो Quasi एक्सपेरिमेंट है। हम कोविड को ला के तो नहीं या डेंगू को ला के तो नहीं कर रहे थे कि पहले डेंगू कराएं फिर देखें। जो हो रहा था उसी के दिनों में हम लोगों की relaxation, social activity, isolation, mental health problems और न्यू ग्रोथ देख रहे थे। बहुत से लोगों ने कहा कि आजकल जो हमने उनके ऊपर ये एक्सपेरिमेंट किए कि वो कितनी ज़हनी तौर पे सुकून की हालत में है। कोविड के दिनों में हवा की पोल्यूशन कम हुई है और एयर क्वालिटी बढ़ी है। तो ये कोजाई है, जो कुछ हो रहा है उसी के अंदर से आप कोई चीज़ स्टडी करते हैं। इसकी कुछ लिमिटेशंस और इसके अंदर कुछ मसाइल भी हैं। ये एक्सपेंसिव और टाइम कंज्यूमिंग होते हैं लैब Experiments के निस्बत, क्योंकि कब कोई चीज़ हो फिर आप उसको करने निकले और बहुत सारी जगहों से उसका डेटा इकट्ठा करें। और कंट्रोल कोई नहीं होता आपका एक्सट्रेनुअस वेरिएबल्स पे, आप तो नेचुरल में कर रहे हैं, उसमें कोई भी चीज़ असरअंदाज हो सकती है, जबकि लैब में जिस तरह स्टूडियो में कंट्रोल्ड है, लैब में हर चीज़ कंट्रोल्ड होती है, तो उससे आपके रिजल्ट्स पे असर पड़ सकता है, लेकिन they are their benefits are far more than these limitation.